साहिराम बच्चो आज की कक्षा शुरुबात करते हैं और कक्षा की शुरुबात में जैसा कि आपको पता ही है हम ओम करते हैं तो आए हम सब मिलकर तीन बार ओम करते हैं ओम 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 साहिराम बच्चो जैसा कि आपने वीडियोज में देखाई ही होगा कि हमने अभी पाट को पढ़ना और उसके अभ्यास करना अभी फिल्हाल के लिए रोका हुआ है और हम जरूरी व्याकरण जो है आपके लिए हिंदी में जो जरूरी व्याकरण है हम वो बढ़ रहे हैं तो आज हम उसी के अंतरगत एक बहुत जरूरी विशय व्याकरण के अंतरगत लेंगे वो है सर्वना कल के वीडियो में हमने संग्या पढ़ी थी आज के वीडियो में हम सर्वनाम पढ़ींगे जो की संग्या से संबंदित ही रहता है संग्या और सर्वनाम यह आपस में चुड़े हुए रहते हैं ठीके बच्चो तो आज हम सर्वनाम पढ़ते हैं और सर्वनाम को आपको पढ़ाने के लिए मैं आपके साथ अपनी स्क्रीन शेयर कर रही है यह देखिए यह है व्याकरण के अंतरगद आने वाला विशय सर्वनाम सर्वनाम का क्या अर्थ है यह हम देखते हैं सर्वनाम वह शब्द जो संग्या के बदले संग्या के बदले या संग्या के स्थान पर उपयोग किया जाता है उसे सर्वनाम कहते हैं बच्चो मैंने अभी आपको बताया न कि संग्या और सर्वनाम आपस में जुड़े हुए हैं संबंदित है तो सर्वनाम क्या है संग्या के स्थान पर संग्या मतलब संग्या का क्या अर्थ है नाम किसी व्यक्ति वस्तू स्थान या भाव का नाम, तो उस नाम के स्थान पर हम जिस शब्द का प्रयोग करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, सर्वनाम, नाम के स्थान पर उपयोग होने वाला शब्द सर्वनाम क्या लाता है, जो समझ में आया, अब सर्वनाम शब्द कौन-कौन से होते हैं, हम इसमें से कुछ उ मैं, तुम, हम, वह, आप, इसका, उसका, उसकी आदि, ये इसमें से कुछ उधारण है, और भी सर्वनाम शक्त है, मैं किसके लिए, क्या हम लिखते समय अपना नाम, या अपना नाम का उच्चारन करेंगे, नहीं, हम अपने नाम के स्थान पर क्या कहेंगे, मैं, कहेंगे न, हम ऐसा तो नहीं, जैसे मेरा नाम है प्रवीणा, है न, तो मैं ऐसा तो नहीं कहूंगी कि प्रवीणा बाजार गई, या मैं स्कूल जाती हूँ, ऐसा कहूंगी मैं, है न, अच्छा, अब आप बच्चे हो, तुम लोग सब बच्चे हो न, छोटे, है न, तुम लोग जब ख्लास में रहते हो, तो हम लोग क्या करते हैं, कि तुमारा नाम न लेते हुए, हम पूछते हैं, बिटा तुम कहां गय थे, है न, और जब बहुत सारे लोगों के लिए, हमें उच्चारण करना होता है, तो हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं, है न, हम सब, हम सब ने खाना खाया, है न, अब कोई और अगर शब्द हो, कोई और अगर दूसरे तीसरे व्यक्ति क फ़ लमें बोलना है, तो हम वह का प्रयोग करते हैं, वह पेड़ या वह मैदान, वह शहर, है न, और हमें अगर किसी को संबन देना होता है, तो हम मैं, तुम, हम की जगध, आप का उपयोग करते हैं, कभी हम नाम के स्थान पर इसका कहते हैं इसका या उसकी या उसका है ना इस तरह हम सर्वनाम शब्दों को उपयोग करते हैं जो सर्वनाम शब्द दो शब्दों के योग से बना है है ना बच्चों एला है सर्व दूसरा है नाम अर्थाद जो नाम के स्थान पर सर्वता उपयोग किया जाए वह सर्वनाम होता है जैसे मैं तू वह मैंने आप यह वह कोई कुछ जो सो कौन तुम तुम्हारा मेरा इसका उसका किसका अशा है आपको इतना समझ में आया होगा आगे देखते हैं यह एक सर्वनाम का उधारन है जैसे हमने राम के विशय में राम एक लड़का है मतलब एक लड़का है जो स्कूल में पढ़ता है उसका नाम है राम हमने उसके विशय में कुछ वाक्य लिखे हैं, देखिए, राम दूसरी कक्षा में पढ़ता है, राम पूल जा रहा है, राम के पिता जी पुलिस है, राम की माता जी डॉक्टर है, राम की बहन खाना बना रही है, उपर लिखे वाक्यों में राम नाम अर्थात संग्या है बच्चों समझ में आया राम एक नाम है एक लड़के का नाम है है ना तो नाम क्या है संग्या राम जो है वो संग्या है संग्या का प्रयोग बार-बार हुआ है और आना Σही वाक्य नहीं कहलाता अत यदि हम केवल पहले वाक्य में राम अर्थात संग्या क्या प्रयोक करे और बाकी वाक्यों में सर्वनाम शब्द का प्रयोक करे तो सही भी होगा और वाक्य पुरूचिकर याने इंटरेस्टिंग भी लगेगा बच्चों समझ में आया आपको अब इसको हम सर्वनाम के साथ कैसे रिखेंगे आईए हम देखते हैं ये देखें राम दूसरी कप्षा में पढ़ता है वह स्कूल जा रहा है उसके पिताजी पुलिस है उसकी माताजी डॉक्टर है उसकी बहन खाना बना रही है बच्चों देखा आपने हमने केवल पहले वाक्य में राम नामक संग्या का प्रयोग किया और उसके अगले सारे वाक्यों में हमने सर्वनाम शब्द का प्रयोग किया वह उसके उसकी उसकी तो ये जो वाक्य हमने सर्वनाम का प्रयोग करके लिखे हैं, ये व्याकरण के हिसाब से हिंदी भाषा के हिसाब से सही है बच्चो समझ में आया? चलिए एक और उधारण देखते हैं, है ना? समझने के लिए एक और उधारण देखते हैं बचो आप सब भी नानी के घर जाते हैं गर्मी की चुट्टियों में या सर्दी की चुट्टियां लगते हैं तब नानी के घर जाते हो, बड़ा मज़ा आता है हरषित के नानी के घर हरषित के मामा मामी भी रहते हैं हरषित के मामा हरषित को पार्क में ले गए हरषित ने पार्क में जूला जूला बच्चो ये पाच वाक्या है हमने हर वाक्य का आरंब हरशित के नाम से किया है अब आप बताइए हरशित क्या है संग्या क्योंकि वो एक लड़के का एक बच्चे का नाम है है नब बच्चो हरशित क्या है संग्या तो क्या ये ज़रूरी है कि हर वाक्य नाम या संग्या से आरंब हो नहीं उपर लिखे वाक्यों में हरशित नाम अर्थात संग्या है संग्या का प्रयोग अर्थात हरशित नाम का प्रयोग बार बार हुआ है जबकि हरशित संग्या के थान पर सर्वनाम का प्रयोग किया जा सकता है जो ज्यादा सही होगा है न बच्चो समझ में आया अब इसको हम सर्वनाम के प्रयोग के साथ देखते हैं कुछ इस तरह हरशित नानी के घर गया उसकी नानी के घर उसके मामा मामी भी रहते हैं उसके मामा उसे पार्क में ले गए उसने पार्क में चूला चूला वह खुशी खुशी अपने मामा के साथ घर लोटाया है चो समझ में आया हमने केवल पहले वाक्य में हरशित नामक संग्या का उपयोग किया है उसके बाद सारे वाक्यों में हमने संग्या की जगह सर्वनाम का प्रयोग किया है तो ये सर्वनाम शब्द हुए अब एक अभ्यास मैंने आपके लिए तयार किया है इसको आपको हल करना है देखिए क्या है? आयुश आगरा गया था आयुश ने आगरा में ताज महल देखा आयुश को ताज महल देखकर बहुत आश्चरिय हुआ आयुश को ताज महल बहुत अच्छा लगा आयुश ने ताज महल की बहुत सारी फोटो खीची उपर लिखे वाक्यों में आयुश और ताज महल संग्या है जिसका उपयोग बार-बार हो रहा है क्या आप उसकी जगह सर्वनाम का प्रयोग कर सकते हैं? बच्चों कर सकते हैं? जरूर कर सकते हैं और मुझे पूरी आशाहिनी पूरा विश्वास है कि आप इसको जरूर हल करेंगे करेंगे ना? अच्छा, आपको पहले हल करना है उसके बाद जो मैंने ये उत्तर दिये हैं उससे आपको मिलाना है देखिए इमानदारी से करिएगा पहले हल कीजिएगा उसके बाद मिलाईएगा सही है तो बहुत अच्छा लेकिन अगर कहीं थोड़ा बहुत इधर उधर भी होता है, तो उससे डरियेगा मत, है ना, फिके बच्चों ये देखिए, आयुश आगरा गया था, उसने वहां ताज महल देखा, उसे वह देखकर बहुत अश्चर्य हुआ, उसे वह बहुत अच्छा लगा, और उसने ताज महल की बहुत सारी फोटों ही, ठीके बच्चों, ये गुआ उत्तर पर, उत्तर पहले नहीं देखना है, पहले हमें अभ्यास अपने मन से हल करने की पोशिश करना है, ठीके, तो बच्चों ये थे सर्वनाम शब्ड, ठीके, जो संग्या के बदले या संग्या के स्थान पर उपयोग किये जाते हैं, संग्या अर्था नाम, किसी भी व्यक्ती वस्तू स्थान भाव का नाम, उसके स्थान पर जो हम चब्ड उपयोग करते हैं, उससे सर्वनाम कहते हैं, ठीके बच्चों, मुझा आशा है, आपको ये समझ में आ गय होंगे, चले, आज के दिन के आती हूं, ये मैं वापसा आदे, ठीके बच्चों, इस वीडियो को आप जरूर देखिएगा, और इसे समझने का प्रयास कीजिएगा, इसे अभ्यास को हल करने का प्रयास कीजिएगा, और अगर आपको इस तरह के और अभ्यास मिलते हैं, तो उसे भी हल कीजिएगा, आप की प्रैक्टिस होगी, तो कि बच्चों व्याकरण सीखना बहुत जरूरी होता है, किसी भी भाशा का व्याकरण पहले सीखना बहुत जरूरी होता है, ठीके बच्चों, तो आज की कक्षाक में इतना ही, आज की कक्षाकों हम विनाम देते हैं, और कक्षाक का समापन हम चान शांती, शांती, शांती ही, जाई राम बच्चो, बाई बाई, कल फिर मिलेंगे.